यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इन्वर्टर से भी जाना जाता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो आउटपुट में जो हमको पल्सेस मिल रहा है वो किस प्रकार मिल रहा है, वन टू थ्री, मतलब कि तीन टाइप के यहाँ पे पल्स हमको जनरेट करने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ Three Phase है कनेक्शन। अभी इसका हम सर्किट जो है वो देख रहे हैं, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि तीन फेज है, R phase, Y phase and B phase. तीनों फेज पे एक एक स्विच लगा के रखी है, semiconductor switch T one, T two and T three, ठीक है। अभी वो स्विच है, ये कंट्रोल स्विच है, तो हम जब चाहेंगे उसको ऑपरेट कर सकते हैं, हम जब नहीं चाहते तो उसको बंद रखेंगे, ठीक है। तो ये पूरी कंट्रोल स्विच है, तीनों के तीनों स्विच हमने लगा के रखी है एक दूसरे के पैरेलल में, और तीनों के साथ मैंने एक लोड जॉइंट जॉइंट करके रखा है, वो है लोड आर टाइप का, ठीक है। लोड का नेचर है यहाँ पे रजिस्टिव ओनली। अभी हमको देखना है कि इसका ऑपरेशन क्या होगा, ठीक है। तो आप जैसे जानते हैं, अगर एसी वेवफॉर्म है, एसी क्वांटिटी, एसी नेचर है, तो तीनों फेज के बीच फेज डिफरेंस रहता है, वो क्या रहता है, 120 डिग्री, और अगर तीनों मिला दोगे तो हमारा पूरा हो जाता है 360 डिग्री। तो Three Phase सिस्टम में आप सभी जानते हैं कि 120 डिग्री का जो फेज डिफरेंस रहता है, तो उसके मुताबिक हमको यहाँ पे कुछ अरेंजमेंट करना पड़ेगा कि जिसके वजह से हमारा क्या है, बारड़ भाविक बोल रहे हैं कि वॉल्यूम, क्या आवाज़ कम आ रही है बारड़ भाविक? ओके ओके। अभी देखिए यहाँ पे आ, क्या करना है आगे जाके। तो मैंने क्या किया, ये पीडीएफ में मेरे को जो जो पॉइंट मेन लगे, अच्छे लगे, उसको मैंने येलो हाइलाइटर से हाईलाइट कर दिया है। इस बार जो मैं पीडीएफ आपको भेजूंगा ये हाईलाइट वाली और ओरिजिनल पीडीएफ दोनों भेज दूंगा। तो अगर आपको जब पढ़ रहे हैं तो आप डायरेक्ट ये मेन पॉइंट पे जाके अपना रिवाइज कर सकते हैं फटाफट, ठीक है। तो अभी यहाँ पे देखिए जो हम एंगुलर पोजीशन लिखते हैं, जैसे कि हम बोला था कि यहाँ पे जो भी वेवफॉर्म ड्रॉ कर रहे हैं वो टाइम के कंपेयर में नहीं होते, किसके कंपेयर में होते हैं, एंगुलर पोजीशन। एंगुलर पोजीशन मतलब कि रेडियंस हम जो लिखते हैं, यहाँ पे जो 120 डिग्री अगर लिखना है तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, टू पाई बाई थ्री, जहाँ पाई का वैल्यू क्या रहता है 180, ठीक है। पाई क्या है 180, अभी 180 गुना दो बटा तीन, तो क्या हो गया अपन का 120 मिल गया, ठीक है। तो उस प्रकार से हमको इसका कन्वर्जन जो फॉर्म है वो हमको वेव फॉर्म में लिखना होता है। वेव फॉर्म में कुछ कुछ लोग क्या करते हैं, ऐसे ही डायरेक्ट लिख देते हैं zero forty five degree, ninety degree, one eighty degree, पर वो ठीक नहीं रहता, आपको रेडियन फॉर्म में लिखना सही रहेगा, ठीक है। तो आप ये बात का भी ध्यान रखें। अभी हम इसका ऑपरेशन आगे देखना शुरू करते हैं। तो पहले पहले क्या करते हैं, यहाँ आर वाई बी तीन फेज लेके रखे हैं, तो मैं कोई भी एक फेज़ का एनालिसिस कर लूँगा तो आपको दो फेज़ ख्याल आ जाएंगे, ठीक है। तो पहला वाला जो फेज़ है उसको हम एनालिसिस के लिए सिलेक्ट करते हैं। आर फ़ेज़ है तो उसमें कौन सी स्विच लगा के रखिए, टी वन। तो अभी यहाँ पे लिख के रखा है S C R T one conducts from pi by six plus alpha to pi. कैसे, वो अभी वेवफॉर्म में देखते हैं। यहाँ पे देखिए वेवफॉर्म में, वेवफॉर्म में हमको दे के रखा है सप्लाई वोल्टेज, ठीक है। सप्लाई वोल्टेज यहाँ कौन सा है, इनपुट है एसी। तो हमने क्या कर दिया, ये आर का, ये वाई का, ठीक है, ये वाई का और ये बी का, आर वाई बी तीनों फेज हमने ड्रॉ कर दिए। अभी आपको ये जो प्रैक्टिस है वेवफॉर्म ड्रॉ करने का, स्पेशली ये Three Phase का, वो आपको बनाए रखना चाहिए, क्योंकि क्या होगा एग्जाम में आप अगर पहली बार डायरेक्ट ड्रॉ करने जाओगे तो ये थोड़ा डिफिकल्ट रह जाता है। कुछ बार ऐसा होता है कि जल्दी जल्दी में ड्रॉ ही नहीं हो पाता, ठीक है। तो Three Phase वेवफॉर्म है वो थोड़ा हार्ड रहता है ड्रॉ करने में, उसका भी ट्रिक है ड्रॉ करने का बहुत सारा, आपको ऑनलाइन भी बहुत सारा मिल जाएगा मटेरियल, तो आप वो वो ट्राई कीजिए, ठीक है। तो जल्द से जल्द आप कैसे रिजल्ट ला सकते हैं पेपर में, वो आपको ध्यान में रखना चाहिए। अभी देखिए यहाँ पे हमने क्या किया है, जैसे कि मैंने बोला था यहाँ यहाँ जो भी हम पोजीशन बताएंगे वो रेडियन में बताना है, मतलब ज़ीरो, उसके बाद क्या आया पाई, टू पाई, यहाँ पे अगर लिखते हैं तो थ्री पाई, ठीक है। अभी आप देखिए कि मैंने यहाँ क्या लिखा है, pi by six, pi by six मतलब पाई मतलब एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी बटा सिक्स मतलब कि थर्टी। तो यहाँ हमने हाईलाइट करके रखा है कि यहाँ क्या है, थर्टी डिग्री है, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ये पूरा पेज में आपको दिख रहा है कि छोटे छोटे बॉक्स बॉक्स है वो ड्रॉ करके रखे हैं। ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है, ये सब बॉक्स है। तो अभी हम आ, ये भी देख लेते हैं कि क्या ये फिगर है वो बॉक्स के हिसाब से सही है, तो हम देख लेते हैं सिर्फ आर फेस का, ठीक है। आर फेस का सिर्फ हम पहले देखेंगे। ये देखिए आर फेस के लिए हम अगर देखें तो आर फेस का शुरुआत से एंड तक एक साइकिल का हम एनालिसिस कर लेते हैं। आप भी एग्जाम में जब ड्रॉ करने बैठो तो बॉक्स टाइप या तो कुछ मार्जिन रख के एक पर्टिकुलर ड्रॉ करो और वो मार्जिन है वो थर्टी डिग्री का रखो, जिससे क्या होगा कि आपका जो बाकी का जो सभी वेवफॉर्म है वो ड्रॉ ड्रॉ करने में फास्ट स्पीड भी आएगी और फटाफट होगा, एक्यूरेट होगा, ठीक है। तो यहाँ देखिए ये थर्टी, थर्टी, सिक्सटी, नाइन्टी, ठीक है। तो यहाँ हमारा वेवफॉर्म का आधा पार्ट आ गया जहाँ पर हमको 90 डिग्री बोलते हैं। तो ये तीन बॉक्स होके तो टोटल कितने बॉक्स है एक साइकिल में, एक दो तीन चार पाँच छः, और दूसरी साइकिल में एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब छः और छः बारह, बारह बॉक्स है। और एक बॉक्स कितने डिग्री का है, तीस डिग्री का, मतलब कि बारह गुना थर्टी, मतलब कि थ्री सिक्सटी डिग्री हमारा पूरा साइकिल यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट हो गया है। अभी जो भी हम कैलकुलेशन या कुछ भी हम ड्रॉ शो ऑफ करना चाहेंगे तो वो हम इजीली कर पाएंगे। अभी हम समझना शुरू करते हैं इस थियरी को। यहाँ देखिए पाई बाई सिक्स लिखा है, मतलब कि थर्टी डिग्री मैंने यहाँ पे लिया है। अभी आप देखिए यहाँ पे दूसरा एक नोटेशन दे के रखा है, उसमें मैंने लिखा है कि alpha is equal to zero in bracket T one, मतलब कि यहाँ पे मैं कंसिडर कर रहा हूँ अल्फा इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। वैसे अगर सिंगल फेज की जब हम बात कर रहे होते तो अल्फा ज़ीरो हम कहाँ लेते हैं, स्टार्टिंग में लेते हैं, ठीक है। पर यहाँ थ्री फेज सिस्टम है, यहाँ पे क्या होता है, इंटरक्लेसिंग भी होगा, तो उससे बचने के लिए और प्रॉपर आउटपुट वोल्टेज लेने के लिए हम अल्फा ज़ीरो वहाँ पे लेते हैं, ठीक है। तो अभी आप ज़्यादा मत सोचिए, इतना याद रखिए कि अल्फा ज़ीरो हमने कहाँ लेके रखा है, यहाँ पे, ठीक है। कहाँ पे, थर्टी डिग्री के बाद। अभी थर्टी डिग्री के बाद अगर यहाँ पे अल्फा ज़ीरो है तो मेरे को अगर ऑपरेशन करना है alpha equal to thirty degree, तो मेरे को थर्टी डिग्री का मार्जिन ओरिजिन से छोड़ना पड़ेगा और उसमें और एक थर्टी डिग्री ऐड करने का, मतलब टोटल अपन का कितना हो गया, सिक्सटी डिग्री ड्रॉ करने के लिए, समझने के लिए तो हमारा थर्टी डिग्री है। आ, शायद कंफ्यूज हो रहे होंगे। यहाँ देखिए, ये जो मैं एनालिसिस कर रहा हूँ वो किसके लिए, waveform of three phase half wave converter for alpha equal to thirty degree, ठीक है। हम अभी जो एनालिसिस कर रहे हैं वो तीस डिग्री पे अगर आप ट्रिगर करते हैं कोई स्विच को तो क्या होता है उसके लिए एनालिसिस कर ले। इसलिए हमने क्या किया है, अल्फा इक्वल टू ज़ीरो यहाँ पे ले लिया और वहाँ से तीस डिग्री छोड़ के हमने क्या किया, गेट पल्स दिया, ठीक है। दूस, दूसरा जो वाई फेज है, वाई फेज के लिए कौन सी स्विच थी, वाई फेज के लिए टी टू स्विच थी और बी फेज के लिए टी थ्री स्विच। तो हमने क्या किया, ये देखिए वाई फेज के लिए जो दूसरा वाला गेट पल्स था उसके लिए भी हमने क्या किया, पहले वाले फेज से 120 डिग्री छोड़ दिया, मतलब कि एक दो तीन चार पाँच और छः, ठीक है। तो ये छः लाइन छोड़ना मतलब कि सॉरी एक दो तीन और चार, ठीक है। तो ये चार बॉक्स छोड़ा, मतलब कि 120 डिग्री का जो फेज डिफरेंस था वो भी हमको मिल गया, और यहाँ से हमको 30 डिग्री मतलब कि ये एक बॉक्स छोड़ दिया तो हमारा दूसरा वाला गेट पल्स भी हमने दे दिया। ऐसे ही सेम आपको बी फेज के लिए भी करना है। तो ये हमारा हो गया गेट पल्स कैसे प्रोवाइड करना है इस टोपोलॉजी में, वो हमने देख लिया, ठीक है। तो ये गेट पल्स स्विच वन के लिए, ये स्विच टू के लिए और ये स्विच थ्री के लिए। अभी क्या करना है, यहाँ तक हमारा एक साइकिल पूरा हो गया, ठीक है। यहाँ तक हमारा पूरा एक साइकिल पूरा हो गया इस बीच में, ठीक है। तो अभी आउटपुट क्या मिलेगा वो देखते हैं। जब आर फेज है, आर फेज को हमने कहाँ शुरू किया, ये पॉइंट पे। तो यहाँ देखिए आर आर फेज का ये पीक ऑलरेडी अटेन हो चुका था, तो हम कहाँ पर थे, अभी स्विच शुरू नहीं होता, तो ये पॉइंट पे ज़ीरो है, ठीक है, भले ही थोड़े टाइम के लिए, पर यहाँ पे क्या है, ज़ीरो है। और जैसे ही हमने यहाँ पे गेट पल्स दिया तो सडनली यहाँ पे वोल्टेज राइज हो गया है। और वोल्टेज कब तक चलेगा, जब तक आर फेज का पॉजिटिव साइकिल है वो ज़ीरो के पास नहीं आता। जैसे ये आर ज़ीरो के पास आया, हमने वाई फेज शुरू कर दिया, ये वाई फेज का पीक आ गया, ठीक है।
यहाँ से हमको बी फेज का पीक मिल गया और इसी प्रकार से ये कंटिन्यूस ऑपरेशन चलता रहेगा। आप और एक चीज़ देख सकते हैं कि यहाँ अल्फा थर्टी डिग्री रखा है, तो आपको कहीं पर भी यहाँ इसमें जो गैप है, दो वोल्टेज के बीच गैप है, वो नहीं देखने को मिलेगा। इसलिए इस ऑपरेशन को कंटिन्यूस ऑपरेशन भी बोला जाता है। एग्जाम में अगर आपको पूछे कि भाई समझाओ थ्री, ठीक है, यही टाइटल दे के रखा हो कि three phase half wave converter with continuous operation, तो आपको ये बात समझानी है। अगर डिसकंटिन्यूस पूछते हैं तो क्या करना है वो भी हम देख लेंगे, ठीक है। यहाँ देखिए आउटपुट करंट का इक्वेशन मैंने शो करके रखा है, तो आउटपुट करंट क्या मिलेगा, जैसा ही हमारा आउटपुट वोल्टेज है वही आउटपुट करंट मिलेगा, क्योंकि रजिस्टिव लोड है और जब रजिस्टिव लोड रहता है तो कोई फेज डिफरेंस नहीं आता। तो सेम फेज में हमारा ये करंट का भी वेवफॉर्म हमको ड्रॉ करना आ गया। अभी जो बात थी वो करते हैं, अगर मान लो कि अल्फा आप थर्टी डिग्री नहीं रखते, मान लो कि आपने थर्टी से ज़्यादा कर दिया, तब क्या होगा, तो उसका केस भी यहाँ दे के रखा है। यहाँ पे क्या किया है, अल्फा इक्वल टू सिक्सटी डिग्री लिया है, ठीक है। अगर आप अल्फा सिक्सटी डिग्री लेते हो मतलब कि आपको तीस तीस डिग्री का दो बॉक्स छोड़ना पड़ेगा, तो हमने क्या कर दिया, ये तीस डिग्री का एक बॉक्स, तीस डिग्री का दूसरा बॉक्स, दो बॉक्स, मतलब कि टोटल सिक्सटी डिग्री हमने यहाँ से छोड़ के क्या किया, गेट पल्स प्रोवाइड किया। किसको, आर फेज को। आर फेज की जो टी वन स्विच थी उसको गेट पल्स दिया तो वो स्विच चालू हो गई, आर फेज का वोल्टेज हमको मिलने लगा। फिर जब पाई पे आके आर फेज है वो क्या हो गया, जीरो, ठीक है। आर फेज का पॉजिटिव जो वेवफॉर्म था वो जीरो हो गया। पाई पे जब जीरो हुआ तो अभी हमने दूसरी स्विच तो चालू की नहीं, क्योंकि बीच में ये क्या आ गया, गैप आ गया ज़्यादा, ठीक है, क्योंकि हमने सिक्सटी डिग्री रखा है, ठीक है। तो इसकी वजह से हमको वाई फेज मिला, पर बीच में क्या आ गया, गैप। तो ये गैप आने की वजह से इसको कौन सा ऑपरेशन बोलते हैं, डिसकंटिन्यूअस करंट कंडक्शन, ठीक है। तो आप ये ध्यान में रखिए, एग्जाम में अगर पूछ लें कि चलो भाई समझाओ, यही क्वेश्चन यही थियरी का टाइटल दिया है, पर अगर बोल दिया है आगे कि कंडक्शन मोड समझाओ तो आपको ये चीज़ समझानी है। अगर बोलते हैं डिसकं डिसकंडक्शन या तो डिसकंटिन्यूस कंडक्शन मोड समझाओ तो ये चीज़ आपको समझानी होगी, ठीक है। आगे इसके लिए हम देखते हैं, यहाँ पे आप ये सभी जो बेसिक इक्वेशन है वो रेजिस्टिव लोड के लिए अप्लाई होते हैं। जैसे कि अगर मेरा आउटपुट करंट फाइंड करना है तो कैसे करूँगा, output current is equal to output voltage upon जो रेजिस्टिव लोड रखा है उसका रेजिस्टिविटी, ठीक है। तो ये मेरे को मिल जाएगा करंट, वो तो सिंपल है। अभी एक जो नया टर्म्स है वो यहाँ पे पिक्चर में आता है, वो क्या था कि सिंगल फेज में हमको कुछ देखना ज़रूरत नहीं बनता था क्योंकि वहाँ रिक्वायरमेंट नहीं रहता। फिर ये Three Phase है, इसके लिए ज़रूरी है। तो ये पहली बार आया है तो इसको थोड़ा डीपली चेक कर लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। अभी बोला क्या है, frequency ripple. Frequency ripple equal to three into fifty is equal to one fifty hertz, ठीक है। तो ये फ्रीक्वेंसी रिपल क्या है वो पहले फटाफट समझ लेते हैं। फ्रीक्वेंसी रिपल, आपको फ्रीक्वेंसी तो मालूम है कि अगर कोई भी वेवफॉर्म है उसका एक साइकिल है वो जब ख़त्म होता है तो वो जो साइकिल है वो कितने टाइम में ख़त्म हुआ उसका इनवर्स प्रोपोर्शनल लोगे तो आपको मिल जाता है फ्रीक्वेंसी। उसका इक्वेशन क्या है, frequency F is equal to one upon time, ठीक है। टाइम क्या आएगा, टोटल जो वेवफॉर्म को टाइम लगा वो। अगर भारत की बात करें तो यहाँ पे जो बिजली आती है हमारे घर में उसका एक वेवफॉर्म कंप्लीट होने के लिए कितना टाइम लगता है, वोल्टेज का एक वेवफॉर्म ट्वेंटी मिली सेकंड। तो हम क्या करेंगे, simple one upon twenty milli second, तो हमको क्या जवाब मिलेगा, फिफ्टी। इसलिए हमारा जो इंडिया में फ्रीक्वेंसी है वो क्या है बिजली का, फिफ्टी हर्ट्ज। तो अभी वो सिंपल फ्रीक्वेंसी का बात हो गया, पर अगर रिपल फ्रीक्वेंसी यहाँ पे पूछ रहे हैं तो उसका मतलब क्या है वो देखते हैं। यहाँ देख रहे हैं कि ये हमने आर फेज लेके रखा था, मान लीजिए कि ये फिफ्टी हर्ट्ज का है, ठीक है। मान लीजिए कि आर फेज है और यहाँ से शुरू हुआ zero, five milli second, ten milli second, fifteen milli second और यहाँ तक आते आते उसको कितना टाइम लग गया, ट्वेंटी मिली सेकेंड, मतलब कि ये पचास हर्ट्ज वाला सिग्नल है। अभी वो सिग्नल को हम जब डीसी में कन्वर्ट कर रहे हैं तो आप देखिए कि वही ट्वेंटी मिली सेकेंड में, मतलब कि यहाँ से लेके यहाँ तक ट्वेंटी मिली सेकेंड तक आने के लिए ये जो वेवफॉर्म का सीनेरियो था, मतलब कि ये सेम वेवफॉर्म आपको बार बार मिल रहा है, तो मैं इसको एक वेवफॉर्म एक साइकिल कैलकुलेट कर सकता हूँ। मतलब कि ये कितनी बार आ गया, एक, दो और तीन, ठीक है। जबकि ये बीस मिली सेकंड में एक ही बार आ रहा था। तो जो शेप रहता है वेवफॉर्म का, चाहे वो कैसा भी शेप हो, जब वो शेप रिपीट होगा तब जाके आपकी एक साइकिल कहलाती है, ठीक है। तो कुछ लोगों को ये भी डाउट रहता है कि ये तो भाई ये ऊपर एक आ गया नीचे एक, ऐसा नहीं होता, क्योंकि एक ऊपर है एक नीचे, दोनों पोलैरिटी अलग थी। उसका रिपीटेशन कहाँ से शुरू हुआ, यहाँ से। यहाँ से आप देखिए फिर से ये दूसरी बार रिपीट हुआ, तो ये एक साइकिल, यहाँ से ये दूसरी साइकिल। उसी प्रकार यहाँ पे देखिए ये एक साइकिल हो गई, फिर वही शेप रिपीट हो रहा है, इसलिए वो साइकिल सेम हो गई, दूसरी साइकिल, तीसरी साइकिल, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी रिपल हमारे ये कहलाएगा कि frequency ripple is equal to main frequency कितना है, फिफ्टी हर्ट्ज, और वो टाइम में वो कितनी बार रिपीट हो रहा है, तीन बार, तो क्या हो गया हमारा वन फिफ्टी हर्ट्ज। अभी ये रिपल कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं वो भी बात कर लेते हैं। रिपल कम करना हो तो हम इंडक्टिव लोड लगाएंगे जिससे ये जो करंट का गैप है और जो नॉच ज़्यादा आती है वो कम हो जाएगी और धीरे धीरे क्या हो जाएगी, स्मूथ करंट में उसका कन्वर्जन होगा, जो कि रिपल फ्री जिसको हम बोलते हैं। रिपल मतलब कि कर्व आना। अगर कर्व को निकालना है, ठीक है, कर्व को निकालना है तो हम क्या करेंगे, इंडक्टिव लोड का प्रयोग करेंगे, ठीक है, जहाँ पे हमको रिपल फ्री करंट देखने को मिल सकता है। तो ये बात होगी फ्रीक्वेंसी रिपल की। ये जो जो भी Three Phase के क्वेश्चन का आंसर आप लिखते हैं इसके अंदर ये बात आएगी ज़रूर, और एग्जाम में एक क्वेश्चन तो होगा ही Three Phase का, तो आपको ये कंसेप्ट मालूम होना ही चाहिए, ठीक है। अभी ये आखिरी वाला स्टेटमेंट भी ध्यान में रखना चाहिए कि sometime this converter is also called as only three pulse converter. तो एग्जाम के अंदर ऐसा भी सिर्फ पूछ ले कि Three Pulse Converter समझाइए, तो डोंट बी कंफ्यूज, यही आपको आंसर लिखना होता है, ठीक है। अभी आ, इसके लिए मैथमेटिकल ये जो बात हो गई थी, इतनी जो बात की वो हम सब थियरी का पोर्शन पढ़ चुके हैं। अभी जो बात करने वाले हैं वो है इसका मैथमेटिकल पोर्शन। मैथमेटिकल के लिए हम यहाँ पे तीन चीज़ देखना चाहेंगे। एक है कि इसका जो एवरेज वोल्टेज है वो कैसे फाइंड किया जाए, दूसरा है पीक वोल्टेज कैसे फाइंड करें, और तीसरा है आरएमएस वोल्टेज कैसे। अभी यहाँ पे एक पीक वोल्टेज वाला नया है फॉर्मूला है, वरना आपको एवरेज वोल्टेज और आरएमएस का ऑलरेडी मालूम है। तो पहले हम करते हैं एवरेज के लिए, तो एवरेज वीओ और उसको दूसरा नाम बोलते हैं वीडीसी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे डीसी हमको आउटपुट में मिल रहा है। तो ये जो हमारा मेन इक्वेशन था वो लिख दिया V output one upon T zero to T V output D omega T, ठीक है। यहाँ पे हमको क्या करना है, टी के बदले क्या डालना है, जब तक वेवफॉर्म ऑन रह रहा है, ठीक है, जो जो पीरियड है जिसके अंदर ये वेवफॉर्म का आउटपुट मिल रहा है, साइकिल जो पूरा एक है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, one upon two pi three, T के बदले हमने क्या लिखा, टू पाई बाई थ्री। कैसे लिखा वो वेवफॉर्म से आपको मालूम होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये मेरा एक वेवफॉर्म है, ठीक है, और इसके अंदर मैंने जहाँ से शुरू किया मतलब कि ये पार्ट डाल दिया। अभी यहाँ देखिए लिमिट हमने क्या रखी, जीरो टू टी के बदले pi by six plus alpha से लेके pi five pi by six plus alpha. ये देखिए pi six pi by six plus alpha to five pi by six plus alpha, ठीक है। तो ये वेवफॉर्म शुरू होगा और कब खत्म होगा वो दोनों पॉइंट का हमको लिमिट डाल देना है और कुछ नहीं करना है। और ये पॉइंट कैसे आए, अगर वो क्वेश्चन हो रहा है तो उसमें भी कुछ नहीं है, सिर्फ यहाँ पे देखिए पाई बाई सिक्स मतलब क्या हुआ, थर्टी डिग्री, ठीक है। तो ये हमने जो लिया था वो थर्टी डिग्री प्लस जो हमने अल्फा मतलब कि यहाँ पे हमने थर्टी डिग्री अल्फा लिया, हमको मालूम है कि हमने अल्फा थर्टी लिया, पर अगर नहीं मालूम है तो हम क्या लिखते हैं जनरल प्लस अल्फा। तो पाई बाई सिक्स ये अल्फ़ा ये मतलब कि हो गया total pi by six plus alpha. और ऐसे ही हम इतने जो बक्से जो छोड़ दिए हैं, जो पोर्शन छोड़ दिया है, तो वो टोटल मारा गए तो वो आ जाएगा फाइव पाई बाई सिक्स, ठीक है। वो और कितना एक अल्फा जो हमने छोड़ दिया है वो, तो ये पूरा आपका पोर्शन हो गया pi by six plus alpha to five pi by six plus alpha, ठीक है। ये किसकी बात हो रही है, अल्फा जब थर्टी डिग्री है तब की, ठीक है। तो ये हमने डाल दिया है यहाँ पे, उसका सॉल्यूशन किया और ये हमको फाइनल इक्वेशन मिल गया। पर ये जो इक्वेशन है वो वैलिड है only for alpha is less than और इक्वल टू थर्टी डिग्री, ठीक है। ये जो आउटपुट एवरेज वोल्टेज आपने जो फाइंड किया वो किसके लिए रहेगा, सिर्फ अल्फा का वैल्यू जब 30 से नीचे या तो 30 रहेगा तभी। अगर अल्फा का वैल्यू 30 से जब बढ़ जाता है तब क्या होगा, उसके लिए देखिए, जब अल्फा का वैल्यू 30 से जब बढ़ जाएगा तब आपको one upon two pi by three और ये आपका लिमिट है वो सिर्फ चेंज हो हो जाएगा, ठीक है। वो कैसे वो भी देखते हैं। आपने यहाँ पे आखिरी वाला जो वेवफॉर्म में ऑपरेशन देखा था वो ऑपरेशन था कितने का, अल्फा इक्वल टू सिक्सटी का, मतलब कि सिक्सटी है तो थर्टी से अप हो गया, तो थर्टी से अप हुआ तो ये देखिए जब हमारा नॉर्मल ऑपरेशन हो रहा था मतलब कि तीस से नीचे या तीस पे, तो क्या था pi by six plus alpha पे शुरू हो रहा था, जबकि यहाँ पे pi by six plus alpha पे शुरू हुआ पर ख़त्म कहाँ हो गया था वहाँ पे सिंपल वाले में five pi by six plus alpha पे, जबकि यहाँ पे कहाँ ख़त्म हो रहा है, पाई पे ही ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो ये बात हमको ध्यान रखनी है। तो इसीलिए हमने क्या किया, ये देखिए pi by six plus alpha to pi पे ख़त्म हो गया, ठीक है। और ये अपन का जो इक्वेशन था वो डायरेक्ट हमने लिख दिया, तो इसका सॉल्यूशन हमको ये मिल गया, ठीक है। तो ये दोनों सिनेरियो हमने देख लिए, जब अल्फा 30 से नीचे या तो 30 होता है तब क्या लिखने का, कैसे आउटपुट एवरेज वोल्टेज फाइंड करने का। दूसरा जो सिनेरियो है उसमें हमने देखा कि अल्फा का जो वैल्यू है 30 से ऊपर है तब क्या करने का है, ठीक है। उसको हम डिसकंटिन्यूअस ऑपरेशन भी बोलते हैं, तो उसको भी मैंने हाईलाइट करके रखा है। जब आप रीडिंग कर रहे हैं तो ये सब पॉइंट मेमोराइज करते रहिए, ठीक है। अभी देखिए पीक वैल्यू, पीक वैल्यू कैसे फाइंड करते हैं, उसका ये नोटेशन है वी डी एम, ठीक है। उसका पीक वैल्यू फाइंड करने के लिए सिंपल सा लॉजिक है, पीक वैल्यू कब मिलेगा, ठीक है। अगर मैं साइन वेव ड्रॉ कर रहा हूँ या तो कोस वेव ड्रॉ कर रहा हूँ, ठीक है, तो साइन या कोस वेव ड्रॉ कर रहा हूँ तो कोस की वैल्यू है, ठीक है। मेरे पास ये इक्वेशन था, था आउटपुट एवरेज वोल्टेज का three root three V M upon two pi cos alpha, ठीक है। अभी जो कोस अल्फा है तो कोस का कौन सा वैल्यू सबसे बढ़िया होगा, कोस जीरो या कोस नाइन्टी? तो के सिंपल है, कोस नाइन्टी तो जीरो होगा, तो कोस जीरो क्या होगा, वन। तो सबसे बढ़िया वैल्यू कब मिलती है कोस की, जब कोस का डिग्री जीरो होता है, ठीक है। इसलिए मैंने क्या किया, कोस को जीरो ले लिया और मेरा जो पीक वोल्टेज है वो मेरे को ये मिल गया three root three V M upon two pi, ठीक है। तो ये सिंपल था। अभी यहाँ देखिए तीसरा वाला आरएमएस वैल्यू कैसे फाइंड करते हैं, ये हम ऑलरेडी जानते हैं। ये वाला हमारा जो हर बार हम लिखते हैं वो जनरल इक्वेशन लिख दिया, उसके अंदर हमारा सिंपल फॉर्मूला। यहाँ पे जो लिमिट लिखना होता है वही हर बार नया चीज़ है यहाँ पे, तो वो आपको ऑटोमेटिकली मालूम हो जाएगा अगर आपका थियरिकल कंसेप्चुअल आगे वाला क्लियर हो गया तो, ठीक है। Pi by six plus alpha to five by six. अगर वही चीज़ अगर आपको किसके लिए फाइंड करनी है, थर्टी डिग्री के ऊपर, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, pi by six plus alpha two, ये चेंज हो, हो जाएगा। ये क्या आ गया, सिर्फ पा, पाई आ जाएगा, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखिए और इसका ये सॉल्यूशन है यहाँ तक हमारा हो गया। तो I hope that कि ये जो थियरी थी रजिस्टिव लोड के लिए, वो आपका मेन जो स्ट्रक्चर था रजिस्टिव लोड, अगर वो समझ में आ गया तो आप इंडक्टिव लोड भी इजीली समझ जाओगे। और ये जो आपका थियरी है थ्री फेज का वो कंप्लीट हो गया, हाफ वे वाला, ठीक है। तो एक बार फटाफट पहले से देख लेते हैं, सभी जो आपके माइंड में पार्ट है उसको ज्वाइंट करते जाइए। Three phase half wave converter की बात की, उसका दूसरा नाम Three-Pulse Converter भी है। यहाँ पर हमको तीन फेज लेना है, तीन स्विच लेनी है, एक रजिस्टिव लोड लेना है। बाद में हमको यहाँ पर जो भी डायरेक्शन, जो सॉरी जो भी एंगुलर पोजीशन बतानी है वो किस में बताई गई, रेडियन में। दूसरी बात है कब स्विच शुरू होती है, यहाँ पे वो मेन ध्यान में रखने का है। अभी वेवफॉर्म के लिए हमने तीन वेवफॉर्म ले लिया, R Y B, AC nature था, एसी इनपुट है इसलिए हमने एसी वेवफॉर्म ले लिए। अभी हमको क्या करना है कि स्टार्टिंग में थर्टी डिग्री छोड़ देना है। क्यों छोड़ देना है, क्योंकि हमारा आउटपुट वोल्टेज प्रॉपर तरीके से मिल सके इसलिए हम छोड़ देते हैं, ठीक है। अभी हमको क्या किया, थर्टी डिग्री छोड़ के हमको अल्फा कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे हमने अल्फा का तीन केस लिया है, सॉरी दो केस लिया है। एक है वो तीस डिग्री या तो उससे नीचे है, दूसरा केस तीस डिग्री से ऊपर है। तीस डिग्री के नीचे के लिए हमने यहाँ पे तीन गेट पल्स ले लिए। तीन गेट पल्स के पास आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या किया, दो तीनों गेट पल्स मैंने ड्रॉ कर दिया। और जब गेट पल्स ऑन होगा तब कौन सा आर वाई और बी में से, ठीक है, आर वाई और बी तीनों में से आ, हमको जो आउटपुट वोल्टेज मिल रहा है वो हमने ड्रॉ कर दिया। आउटपुट वोल्टेज के नीचे आप खास लिख दीजिए कि कब वो शुरू हो रहा है, कब वो एंड हो रहा है। शुरू कब हो रहा है, pi by six plus alpha पे, एंड कब हो रहा है, five pi by six plus alpha पे। फिर हमने सेम फेज में करंट ड्रॉ कर दिया। फिर हमारे पास जो अल्फा अगर 30 डिग्री के ऊपर होता है तो क्या होता है, उसके लिए हमने एक केस लिया alpha is equal to sixty वाला। उसमें हमको मालूम पड़ा कि ये तो discontinuous current conduction mode operation हो जाता है। और उसके लिए हमने starting point pi by six plus alpha और एंडिंग पॉइंट पाई डाल दिया, ठीक है। उसके बाद हमने क्या देखा, फ्रीक्वेंसी रिपल क्या होता है वो हमको आ, देखना था तो वो हमने देख लिया, ठीक है। फ्रीक्वेंसी रिपल देखने के बाद हमने तीन चीज़ फाइंड की, out average voltage, peak voltage and RMS voltage. तो इसी के साथ ये थियरी का पूरा जो थियरी एंड मैथमेटिकल पोर्शन है वो यहाँ पे एंड होता है।